यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ विधायक राजेश ठाकूर और पूर्व मंत्री प्रवीन शर्मा सहीत पांचों मंजलों के पदाधिकारियों ने हिस्सा लिया उन्नव जिला के थानकला में भाजपा की दो दिवस्य बैठक आज संपर हो गई दो दिनों की इस बैठक में मिशन 2019 को लेकर रणनीती तयार की गई तो बैठक कर चुनावो की रूप रेखा यहाँ पर बनाई गई बीजेपी प्रदेश अधेक्ष ने पदाधिकारियों को यहाँ पर दिशा निर्देश भी दिये और लोगसभा चुनावो को लेकर बीजेपी अब कमर कस चुकी है इसी के चलते बैठक की गई और बैठक में चुनावो की रूप रेखा भी वनाई गई आने वाले चुनावो को लेकर यह बैठक बेहद एहम मानी जा रही थी साथिया आपको बता दे कि लोगसभा चुनावो को लेकर बीजेपी ने कमर कस ली है और इसी के चलते बैठक का दौर जारी है बैठक कर चुनावो की नई रर्निती नई रूप रेखा उनकी ओर से तयार की गई जिसमें बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने पदा धिकारियों को भी दिशा निर्देश दिये और आगे की रर्निती पर काम करने के निर्देश भी उनकी ओर से दिये गए तो उना में लोगसभा चुनावो को लेकर बीजेपी ने कमर कसली है इसी के चलते बैठक यहाँ पर की गई और बैठक में पदा धिकारियों को दिशा निर्देश भी दिये गए साथ इस बैठक में रूप रेखा तयार की गई आने वाले चुनावो को देखते हुए रर्निती यहाँ पर बनाए गई साथी सभी लोगों को दिशा निर्देश दिये गए पदा धिकारियों को यहाँ पर दिशा निर्देश दिये गए बीजेपी प्रेदेशा ध्यक्ष क की ओर से और लोगसबा चुनावो को लेकर यह बैठक बेहद अहम थी और आने वाले चुनावो को देखते हुए चुनावो की रूप रेखा भी यहाँ पर तयार की गई झाल